नमास्कार दोस्तों, Electrical Technician Channel में आपका स्वागत हैं दोस्तों, आज के इस वीडियो के द्वारा हम सिखेंगे कि किस प्रकार से हमारे घर में Change Over Switch बनाएंगे दोस्तों, देखिए, जो हमारे घर होता है, उस घर में यदि हमें Power Supply देना होता है, तो उसके लिए हम Electric Pole का इस्तमाल करते हैं यानि कि हम Electric Pole से केबल को Connect करके लाते हैं और उसको लियाके हमारे घर में जो Energy Meter होता है, उसको Power Supply दे देते हैं जैसे कि generator हो गया, solar sale हो गया, inverter हो और भी बहुत कुछ होते हैं जिसके द्वारा हम Power Supply को ले सकते हैं, तो यहाँ पर मैंने एक जनेरेटर ले लिया हूँ, अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे आपके पास में दो Power Source हो गया है, अब दोनों Power Source के द्वारा आपको पूरे घर म हैं, तो यहाँ पे हमें एक change over switch के जोट परती हैं, तो यहाँ पे जो change over switch होता है, उसको किस परकार से बनाएंगे, और किस परकार से connection करेंगे, उसी के बारे में आज हम इस वीडियो के तवारा सीखेंगे, तो दोस्तों इस वीडियो को आप last तक देखिएगा, और यदि आ यहाँ पे दो contactor का इस्तमाल करना पड़ेगा, यह जो हमारा पहला contactor है, उसको हम generator के लिए इस्तमाल करेंगे, और दूसरा contactor को हम electric pole के लिए इस्तमाल करेंगे, यानि कि electric pole से जो main power supply आती है, उसके लिए इस्तमाल करेंगे, अब यहाँ पे हम सबसे पहले तो power wiring कर देते है तो देखिए दोस्तों, यह जो हमारा contactor है, इसको power supply देनी के लिए सबसे पहले तो हमारा जो electric pole होता है, वहाँ से wire को connect करके लाएंगे, यहाँ से हमने face supply को लिया और इसको लियागे, इसको लियागे contactor के एक terminal पे connect कर देंगे, यहाँ पे जो power terminal होता है, उसमें आपको connect करन अब दोस्तों देखिए, यह जो हमारा contactor है, इसके outgoing terminal यानि कि यह T1 और T2 terminal जो है, यहाँ से हम face supply और neutral supply को connect करके हमारे घर में connect कर देंगे, तो यहाँ से मैंने face supply को connect किया और इसको लियागे घर में connect कर दिया हूँ, अब यह जो हमारा दूसरा terminal है, इस terminal से हम neutral supply को connect करेंगे और इसको लियागे हमारे घर में connect कर देंगे, ठीके दोस्तों, तो यहाँ पे हमारा जो contactor होता है, यदि यह contactor चालू है, तो हमारे घर में power supply जाएगी, यदि यह contactor चालू नहीं है, तो हमारे घर में power supply नहीं जाएगा, ठीके दोस्तों, अब यहाँ पी जो हमने power wiring किये त अब इसी generator का जो neutral supply होती है वहाँ से एक बार को connect करके लाएंगे और इसको लियाके हमारा जो contactor है उसके पहले terminal पे connect कर देंगे तो यह जो हमारा contactor था इसको incoming terminal पे हमने face supply और neutral supply connect कर दिये अब इस contactor का जो outwind terminal होती है यानि कि T1 और T2 इन दो terminal पे हम face supply और neutral supply को connect करके इस घर में power supply को लेकि जाएंगे तो मैंने किया किया है यह जो T2 terminal है वहाँ से एक बार को connect करके इस main power supply के साथ connect कर दिये यानि कि इस contactor का जो outwind terminal है उसको लिए इस contactor के outwind terminal के साथ connect कर दिया और यहाँ से power supply हमारे घर में चली गई है same to same हम neutral supply को भी कर देंगे यहाँ से एक बार को connect करके लाएंगे और इसको क्या करेंगे इस contactor का जो neutral supply है उसके सर connect कर देंगे जिससे क्या होगा इन दोनों का outwind terminal आपस में सोट हो गया अब यदि इन दोनों में से कोई भी contactor चालू होता है दोस्तों यहाँ पे हम दो अलग-अलग power source का इस्तमाल किये है तो दोस्तों एक चीज हमें से याद रखेगा यदि आपके घर में दो अलग-अलग power source का इस्तमाल किया गया है तो दोनों power source एक साथ चालू नहीं होना चीए एक time पे केवल एक power source on होना चाहिए तो दोस्तों इसके लिए हम क्या करेंगे यह जो हमारा contactor है इसका जो NC contact होता है उसको हम इस contactor के जो coil का supply होगा उसके series में connect करेंगे ठीक है अब यह जो contactor है इसको on करने के लिए connection कर देते हैं तो इसके लिए हम क्या करेंगे यह जो power source है यानि के generator से जो power supply आ रही थी वहां से एक वायर को loop करेंगे हमारा जो NC contact है जो main contactor का उसके incoming terminal पे power supply दे देंगे अब इस NC contact के आटगोईन terminal से एक वायर को connect करेंगे और इसको लिया के A1 terminal के साथ connect करेंगे यह हमारा contactor का A1 terminal है तो हमने इसके coil में face supply दे दिये दोस्तों अब यह जो contactor है इस contactor का जो NC contact है उसको हम main contactor के power supply के series में connect करेंगे तो यह हमारा generator का NC contact होगे अब दोस्तों दिए यह जो contactor है इसको चालू करने के लिए यहाँ पे हम connection कर देते हैं इस contactor को चालू करने के लिए हम power supply इस face supply के द्वारा देंगे यानि कि यहाँ से एक wire को connect करेंगे और इसको लिए जाके जो हमारा generator था इसका जो NC contact है उसको incoming power supply दे देंगे कुछ इस पकार से ठीके दोस्तों अब यह जो NC contact है इसके outgoing terminal से एक wire को connect करेंगे होता है उस terminal पे हमें neutral supply देना होता है तो इसके लिए हम क्या करेंगे यहाँ से एक wire को loop करेंगे और इसको लिए जाके A to terminal पे connect कर देंगे यानि कि neutral supply को हम directly इसको connect कर दिए same to same हम man contactor में भी करेंगे यहाँ से एक wire को connect करेंगे और इसको लिए जाके हमारा जो A2 terminal होए उसमें connect कर देंगे ठीक है दोस्तों तो इससे क्या होगा हमारा जो contactor है उसको fast supply और neutral supply मिल जाएगा अब दोस्तों देखिए यदि हमारा man power supply on है तो क्या होगा power supply यहाँ से flow होगा यह NC contact है इसलिए क्या होगा power supply आगे flow होने देगा अब flow होते हुए इस contactor के coil में चले जाएगी जिससे यह contactor on होजाएगा अब यह contactor on होती है दोस्तों तो यह जो NC contact है वो NO बन जाएगाино बनने से क्या हो दोस्तों यह जो power supply हो यहाँ से आगे flow नहीं हो पाएगा जिसके कारण से यह जो हमारा पावर बन जाएगा अब दोस्तों यह जो झो अन्ज क् हुआ यदि इसमें power supply है यानि कि generator का power supply ओन है तो क्या हुआ यहां से power supply फुरू होते हुए सीधे इस contactor के coil में चली जाएगी जिससे हमारा जो contactor है वो ओन हो जाएगा इसके ओन होने पर क्या हुआ इसका जो NC contact है वो एनो बन जाएगा ठीक दोस्तों तो यहां पर हमारा जो contactor था इसके ओन होने पर यह वाला contactor ओन नहीं होगा ठीक दोस्तों अब यहां पर एक प्रॉलम है अब यदि आपका power supply आ जाती है यानि हमें यहां पर एक अस्तमाल करना पड़ाइगा यहां पर आप असरे कोण्तेक्टर या एक तरीक Anstag का इसे घ्रेड़ करने करके लाइंगे और इसको सिधह लिए जाके हमारे जो contactor है उसके एवन टरमिल पर कनेक कर देंगे जिस से क्या होगा यदि इसमें पावर supply है यानि कि electric pole में power supply है तो यह जो contactor है वो on हो जाए ठीक है अब इस contactor को neutral supply देने के लिए हम यहां से एक wire को loop करके इसके A to tunnel पे connect कर देंगे ठीक है दोस्तों जिससे क्या होगा यह जो हमारा contactor है वो चालू रहेगा कब चालू रहेगा जब हमारा electric pole में power supply रहती है ठीक है दोस्तों अब दोस्तों देखिए यह जो हमारा generator का coil का supply थी उसमें थोड़ा सा हमें modify करना पड़ेगा क्या modify करेंगे दोस्तों देख लिए यह जो हमने power supply यहां से connect किये थे इसको remove करना पड़ेगा ठीक है अब यह जो हमारा auxiliary contactor है इसको power supply देने के लिए हम क्या करेंगे यहां से एक बार को connect करेंगे और इसको ले जाके इस nc contact को incoming power supply दे देंगे ठीक है दोस्तों यहां पर हमने इसको incoming power supply दे दिये अब इसके और इन्टर्ण से एक बार को connect करेंगे और जो हमारा man contactor का nc contact था उसको incoming power supply दे दे यहां से पावर सप्लाई फ्लो का ठीक है अब यहां से पावर सप्लाई आएगी दो जगा फ्लो का एक तो यहां से फ्लो होगा और दूसरा यहां से फ्लो का ठीक है अब यहां से पावर सप्लाई जब आएगी तो यह Nc contact है जिससे कारण से power supply आगे flow होते है इस contactor के कोइल में चलिए जाएगी जिससे यह वाला contactor ON हो जाएगी और यह वाला contactor ON हो जाएगी अब यह दोनों contactor जैसे ही ON होते हैं तो इसका जो Nc contact है वो ANO बन जाएगा यानि कि यह दोनों contact जाएंगे अब येदी जनेटर का पावर सप्लाई ओन भी है तो क्या होगा यहां से प्लावर सप्लाई यहां तक पहुचेगा इसके आगे फ्लोग नहीं हो पाया तो यह जो एनसी कॉंटेक्ट था वो एन लुक्यों ऑना क्योंकि यह दोनों कॉंटेक्टर ओन है अब यह दि पावरा बंद्ध हो गया है, बंध होने पे क्या होगा यह दुबारा NC बन जायगा और NC बनने क्या होगा पार सप्लाइ आगे flow होते हुए इस kontraktor के coil में चली जाएगी जिससे क्या होगा यह जो हमारा kontraktor है वो वो direct on हो जाएगी, इसके on होने से क्या होगा, यह जो NC contact है, वो दुबारा NO बन जाएगा, इसके NO बनने पे, यह जो हमारा contactor है, इसके A1 terminal पर power supply नहीं जा पाएगा, जिससे, यह जो contactor है, वो दुबारा off हो जाएगा, इसके off होने पे, यह वाला contactor ओन हो जाएगी, और जो हम वीडियो पर like, share और comment कर दीजेगा, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया, तो subscribe भी कर लीजेगा, इस वीडियो को देखने के लिए धन्या हो,